हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVedu Tube क्लास में। तो फ्रेंड्स, आज मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि मैं आज आपको ये क्वेश्चन दो तरीके से करके दिखाने वाला हूँ। बेसिकली ये क्वेश्चन हमारा cube root of 8000 यानी कि 8000 का घनमूल कितना होगा। तो इस क्वेश्चन में मैं पहले तो एक prime factorization method से करूंगा जिसमें दो से तीन मिनट लगेगा, और दूसरा मैं आपको ट्रिक बताऊंगा जिसमें दो से तीन सेकंड लगेगा। तो यार आप वीडियो को अंत तक देखिए और ध्यान से देखिए, फिर मुझे बताइएगा कौन सा वाला मेथड आपको बहुत अच्छा लगा। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम prime factorization method से करेंगे। यहाँ पे राइट करेंगे 8000, इसको 2 से डिवाइड करेंगे, टू फोर जा एट, जीरो जीरो फोर थाउजेंड। अगेन इसे 2 से डिवाइड करेंगे, टू टू जा फोर, जीरो जीरो टू थाउजेंड। अगेन 2 से करेंगे, टू वन जा टू, जीरो जीरो वन थाउजेंड। अगेन 2 से टू फाइव जा टेन, जीरो जीरो फाइव हंड्रेड। अगेन 2 से टू टू जा फोर, टू फाइव जा टेन, जीरो जीरो। अगेन 2 से करेंगे, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू फाइव जा टेन। अब ये 2 से डिवाइड नहीं होगा, 3 से भी नहीं होगा, 4 से भी नहीं होगा, तो इसे 5 से डिवाइड करेंगे, फाइव टू जा टेन, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। अगेन 5 से करेंगे, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, और फिर 5 से करेंगे तो ये हो जाएगा 1। अब यहाँ पर ये हमारे 8000 के फैक्टर हैं, तो cube root of 8000 is equal to cube root two into two into two into two into two into two into five into five into five. ठीक है, तो देखो ये जो नंबर आया है एक ही नंबर तीन बार मल्टीपल में, इसे बोला जाता है ट्रिपलेट। तो एक ट्रिपलेट यहाँ पे बनेगा, एक ट्रिपलेट यहाँ पे बनेगा और एक ट्रिपलेट यहाँ पर बनेगा। तो ट्रिपलेट में से एक ही नंबर को कॉमन लेते हैं। जैसे यहाँ से एक निकालेंगे, यहाँ से एक और यहाँ से एक, तो ये हमारे पास निकलेगा 2, यहाँ से 2 और यहाँ से 5। इस प्रकार से टू टू जा फोर, फोर फाइव जा twenty. Means cube root of 8000 is equal to 20. Cube root of 8000 is equal to 20 means 8000 का घनमूल कितना होगा, 20 होगा। तो ये तो हो गया हमारा साधारण तरीका, आपने देखा होगा इसमें ऑलमोस्ट, अ, 2 से 2.5 मिनट लग गया है। अब मैं ट्रिक बताता हूं आपको। देखिए सबसे पहले यहाँ पर कोई भी नंबर है उसके लास्ट में 0 है और जीरोज की संख्या 3 का मल्टीपल है। तो देखो अगर हम एक जीरो का क्यूब करेंगे तो हमें 3 जीरो मिलेगा, एक जीरो का क्यूब करेंगे तो 3 जीरो मिलेगा। तो ऐसे केस में हम क्या करेंगे, ये जो 3 जीरो हैं इनका क्यूब रूट लेंगे तो हमें मिलेगा 1 जीरो, और ये जो 8 है इसका क्यूब रूट लेंगे तो हमें मिलेगा 2। 8 का क्यूब रूट कितना होता है 2, 3 जीरो का क्यूब रूट कितना होगा 1 जीरो। ठीक है, तो इस प्रकार से जो हमारा 8000 है इसका क्यूब रूट हो जाएगा 20। कितना हो जाएगा 20। फिर से बता देता हूं, Cube root of three zeros zero, तीन जीरो का घनमूल कितना होगा? एक zero. Cube root of eight दो, आठ का घनमूल कितना होगा? दो, तो 8000 का घनमूल कितना हो गया? ट्वेंटी। इसी प्रकार से ऐसे नंबर जिनके लास्ट में जीरो आए हैं और वो थ्री के मल्टीपल में है, आप उनका क्यूब रूट ले सकते हैं। तो आप इनको चाहो तो वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले सकते हो या फिर राइट डाउन कर सकते हो। तो यार वीडियो के अंत में आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा आपको कौन सा वाला मेथड अच्छा लगा। अगर आपकी कोई क्वेरी है या डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। मैं मिलूंगा अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।